क्यों दुबादिया एलविश ने यादवों का नाम जिसे पूरा देश चाहता था वो परदे के पीछे कर रहा था इतना गलत काम करोडों की कमाई और तगली फ्रेंड फोलाइंग होने के बाद भी ऐसे धंदे में क्यों गुसे थे एलविश विदेशी लड़कियों रेव पार्टी और जहर का क्या है कनेक्शन क्या सच में एलविश ने किया ऐसा काम या इसके पीछे छिपी है कोई गहरी साजिश देखिए F.I.R. दर्ज होने के बाद अब तक क्या-क्या सच सामने आया कैसे मेंका गांधी के एक फोन ने खोली गोरक दंदे की पॉल पॉइंट वन परसेंट भी अगर इस चीज में इन्वाल्पमेंट मिल जाती है मैं सारी जिम्मेदारी लेने को तयार हूँ आज सुबह से ही बिग बॉस OTT के बिजेता और अपने सिस्टम से दुनिया भर को हिलाने वाले यादब छोड़े एलविश यादब का नाम खबरों में छाया हुआ है उनको लेकर के तरह तरह की खबरे सामने आ रही है और अब खुद एलविश ने सामने आकर अपनी सफाई पेश की है जो एलविश यादब परदे पर सबको हिला देते थे वो एक अपरादी बाला काम करते हुए दबोचे जाएंगे ये किसी ने सोचा रही था एलविश और उनके साथियों पर नोईडा में रिव पार्टी कराने का आरोप है इसको लेकर के पाँच लोगों की गिरफतारी भी हुई है और एलविश का नाम उनसे जोड़ा जा रहा है हैरानी की बात ये है कि इन सब पर साप के जहर की तसकरी का आरोप है एक और जहां एलविश के गोरक धंदे का सच सामने आया तो दूसरी और उनके समर तक इसके पीछे किसी गहरी साज़ेश होने का सक जताने लगे ऐसे मैं सब जानना चाते है कि आखिर इस पूरी कहानी के पीछे का सच क्या है परदे के पीछे कौन एलविश दूसमनी निभा रहा है या फिर एलविश खुदी एक बिलेन है चलिए पहले आपको इस पूरे केस के बारे में बताते हैं और फिर बताएंगे कि एलविश को जिसमें उनका भी नाम शामिल है। मौके से पुलिस को कई साप बरामद हुए है। पुलिस के मुताबिक आरोपियों के पाथ से 20 मिली लीटर जहर और 9 जिंदा साप मिले। इसमें पाँच कोबरा, एक अजगर, दो दुमुही साप और एक रेट स्निक यानि घोडा पचार्शा मिल है। बैसे तु ये सभी खतरनाक साप हैं लेकिन आरोपि इनका इस्तिमाल नशे के लिए करते थे। देश में सापों को गैर कानूनी तोर पर रखना एक अपराद है। ऐसे में एल्विस समेथ सभी आरोपियों के खिलाफ बन्य जीब संदक्षण अधनियम 1972 की अलग-अलग धाराओ और IPC की धारा 120B के तहत केस दर्ज किया गया। इस पूरे मामले के खुलासे को लेकर बीजेपी सांसत मेंका गांधी की संस्ता पी एफए ने एहम भूमिका नेभाई है। मेनका गांधी की संस्ता नहीं लोएडा पुलिस को जानकारी दी थी और जिस फार्माउस पर ये पार्टी चल रही थी उसका वीडियो शेयर किया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक मुख्विर ने एल्विस से रेव पार्टी के लिए संपर किया था और उसने सापों के जहर की व्यवस्ता करने को कहा था जिस पर उन्होंने अपने एजेंट राहुल का नमबर दिया। मेंका गांदी ने यहां तक कहा कि इस पूरे मामले में एल्विस यादग ही किंग पन है उसे बकसा नहीं जाना चाहिए ये पूरा खुलासा एक स्ट्रिंग ऑप्रेसन से हुआ है जिसे मेंका गांदी के एंजियो से जुड़े लोगों नहीं किया था फिलाल नॉड़ा जिस व्यक्ति के पास खुद की इतनी तगली फैन फॉलोइंग हो जिसके पास पैसों का भंडार हो वो आखिर ऐसे गलत काम क्यूं करेगा ब्यूरो रिपोर्ट मीडिया हल चल